नमस्कार दोस्तों, मैं DEVESH SHUKLA आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मेरे प्यारे दोस्त, आज हम चर्चा करने वाले हैं हिंदी सब्जेक्ट से अगर आप एमए कर रहे हैं तो उसके syllabus के बारे में, ठीक है। किसके बारे में? MA hindi के syllabus के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। बात करें, काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि सर dr Bhim Rao Ambedkar University Agra का जो है, अ, वहाँ का syllabus हमें बताइए, वो भी हिंदी सब्जेक्ट का, क्योंकि मैं वहाँ से एमए कर रही हूँ या कर रहा हूँ और हिंदी सब्जेक्ट है हमारा, उसका syllabus नहीं पता है, एक बार आप उसका syllabus बता दीजिए। तो मैंने ये syllabus जो है, अगर आप जाएंगे dr Bhim Rao Ambedkar University, वहाँ की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड किया है और उसी को मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको ये सारी चीज़ें बिल्कुल मुफ्त में मिल जाएंगी। अगर नहीं मिल पा रही है तो टेलीग्राम ग्रुप मेरा ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको मिल जाएंगी। अगर आप किसी और सब्जेक्ट से बिलोंग करते हो कि जैसे Sociology हुआ, एजुकेशन हुआ, पॉलिटिकल साइंस हुआ, जियोग्राफी हुआ, ठीक है, और भी सारे सब्जेक्ट हैं जिनसे भी आप बिलोंग करते हो, अगर उनका आप सब्जेक्ट, उस सब्जेक्ट का syllabus चाहते हो तो आपको क्या करना है, कमेंट सेक्शन में आ जाना है, आपको सब्जेक्ट का नाम, यूनिवर्सिटी का नाम और कॉमा करके syllabus लिख करके छोड़ देना है, आपको उसका syllabus मिल जाएगा, ठीक है। बात करते हैं जो ये syllabus आपका डाउनलोड किया गया है, ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 के अकॉर्डिंग डाउनलोड किया गया है, ठीक है, जिसे शॉर्टकट, शॉर्टकट में एनईपी कहते हैं, अ, इसको नेशनल एजुकेशन पॉलिसी भी कहते हैं और न्यू एजुकेशन पॉलिसी भी कहते हैं। जो आपको नई शिक्षा नीति अगर देखें, कहेंगे नई शिक्षा नीति तो नई शिक्षा नीति 2020 भी कह सकते हैं और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 भी कह सकते हैं अगर हिंदी में कहना चाहें, और इंग्लिश में भी न्यू और नेशनल दोनों चल सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, लोग जहाँ पे जो यूज करें, बट सही बात तो है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ही होता है, ठीक है, इसका फुल फॉर्म। चलिए बात करते हैं कौन सी यूनिवर्सिटी के लिए है, तो dr Bhim Rao Ambedkar University Agra के लिए है, ठीक है। यहाँ पे बोल रहे हैं paper coding and credit distribution, मतलब यहाँ पर पेपर कोडिंग के बारे में और साथ ही साथ उसके डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में बताया गया है। पेपर का कोड क्या होने वाला है और कितने क्रेडिट्स मिलने वाले हैं, ये आप पहले जान लें। फिर उसके बाद इसके syllabus के ऊपर भी चर्चा करेंगे, बृहद रूप से चर्चा करेंगे। ऐसा नहीं है कि बस केवल स्ट्रक्चर बता के छोड़ने, पेपर का नाम बता के छोड़ने, एक एक चीज़ बताएंगे कि आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी होती हैं, ठीक है। अभी आप यहाँ पर देखें तो ये तो नंबर आई, नंबरिंग किया गया है, इससे आपसे कोई मतलब नहीं रखना चाहिए। बोल रहे हैं नेम ऑफ डिग्री, अगर नेम ऑफ डिग्री में अगर हम लोग चलते हैं तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे क्या लिखा गया है, इसमें लिखा गया है बैचलर रिसर्च, जिसे ब्रैकेट में लिखते हैं ऑफ इन आर्ट। मतलब बोल रहे हैं कि आपको अभी आपने, आप कहेंगे कि भैया बैचलर आर्ट्स तो हम लोग कर चुके हैं, बैचलर ऑफ आर्ट कर चुके हैं, बीए कर चुके हैं, तो ये फिर बीए नहीं, जब आप एमए करते हैं तो जो उसका फर्स्ट ईयर का जो, अ, syllabus होता है वो आपका बीए वाला ही रखा जाता है, ठीक है। बीए का ही निचोड़ उठा के एमए के फर्स्ट ईयर में रख दिया जाता है। जब आप एमए का सेकेंड ईयर का कोर्स कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको masterdegree का जो है कोर्स कराया जाता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, इससे घबराइएगा मत कि भैया ये बताइए।
अभी आप देखिए, जब आप बीए करते हैं तो उसमें कितने छः सेमेस्टर होते हैं, कितने होते हैं? छः सेमेस्टर। लेकिन यहाँ पे बात किसकी की जा रही है? सातवें सेमेस्टर की। देखिए सेमेस्टर में कौन से सेमेस्टर की बात की जा रही है? सातवें, मतलब छः सेमेस्टर आपका बीए वाला क्लियर हो गया है। अब हम सातवें सेमेस्टर अर्थात की एमए में प्रवेश कर चुके हैं, ठीक है। बात करते हैं इसमें कुल पेपर कितने होते हैं, तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे पेपर एक, पेपर दो, पेपर तीन, पेपर चार, चार पेपर तो आपके लिखित होते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि दो पेपर यहाँ पर दिए गए हैं, ये दोनों इलेक्टिव होते हैं। क्या होते हैं? इलेक्टिव होते हैं, मतलब या तो आप इसे चुनें या तो आप इसे चुनें। और साथ में ही आखिरी में एक चीज और, और जोड़ दी जाती है, वो जोड़ दी जाती है शोध परियोजना, ठीक है। शोध परियोजना मतलब यही समझ लीजिए कि पांचवें पेपर के अंतर्गत ही आ जाता है, इसमें कोई खास चीज़ नहीं करवाई जाती है। वो स्कूल वाले के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कैसा आपका करवाते हैं, कैसी फाइल्स वगैरह तैयार करवाते हैं, वो उनके ऊपर एक फाइल्स बनानी होती है, उसमें आपको कोई पेपर वगैरह नहीं देना होता है। बट इन पांचों के पेपर आपको यहाँ पर देने होते हैं, पाँच पेपर आपको देने होते हैं, ठीक है। बहुत सी जब आप यूनिवर्सिटी में जाएंगे तो यूनिवर्सिटी वाले बताते हैं, यूनिवर्सिटी में तो आप खुला कोई भी मन कहे कंप्यूटर हिंदी भाषिक परियोजना ले लीजिए और चाहे हिंदी पत्रकारिता ले लीजिए, यूनिवर्सिटी में कोई दिक्कत नहीं है। बट जो कॉलेज होते हैं, उनसे एफिलिएटेड कॉलेज होते हैं, उनसे जुड़े कॉलेज होते हैं, वो अपने हिसाब से पेपर का चयन करवाते हैं। आप अपने हिसाब से नहीं चुन सकते हैं। अगर आप चाहें कंप्यूटर चुनना तो कंप्यूटर आपको वो नहीं लेने देंगे, वो लेने क्या देंगे, हिंदी पत्रकारिता ही लेने देंगे, क्योंकि उनके पूरे कॉलेज के जितने भी स्टूडेंट हैं सभी ने हिंदी पत्रकारिता ले रखी है, बिना मन के या फिर मन के उनको लेना लेना था, उन्होंने ले रखा है, तो आपको भी लेना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप यूनिवर्सिटी में करेंगे तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं आती, दोनों में से कोई भी चूज कर सकते हैं आराम से, ठीक है। ये कुछ आपका क्या रहा, हाँ यहाँ पर पेपर का कोड दिया गया है, ये आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा। जैसे पहले पेपर का नाम है A zero one zero seven zero one T, ठीक है। लास्ट में वही देखिए सेवन जीरो तक वही है, लास्ट में टू टी जोड़ दिया गया, three T, four T, five T and six T, ऐसे पेपर का नाम रखा जाता है। और क्रेडिट सभी को आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रहे होंगे, यहाँ पर क्रेडिट्स कितने मिल रहे हैं, हर एक पेपर में पाँच पाँच क्रेडिट आपको मिल रहा है, ठीक है। ऐसे ही अगर आप यहाँ पर जाएंगे, देखिए आठवें सेमेस्टर में जाएंगे तो यहाँ पर भी देखिए एक पेपर, दो पेपर, तीन पेपर, चार पेपर और पांच पेपर, मतलब कि यहाँ पे पांच पेपर आपको देने होते हैं, इसमें एक भी इलेक्टिव नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर जब आप जाते हैं छठे नौवें सेमेस्टर में, मीन्स आप कह सकते हैं तीसरा सेमेस्टर, एमए का तीसरा सेमेस्टर, और ओवरऑल देखें तो नौवां सेमेस्टर, ठीक है। तो इसमें आपको पहले में ही क्या करना होता है, चूज करना होता है कि आप हिंदी नाटक लेना चाहते हैं या हिंदी एकांकी लेना चाहते हैं। दो में से एक आप चुनेंगे तो एक पेपर आपका ये हुआ, दूसरा ये, तीसरा ये और चौथा ये, और साथ में ही यहाँ पर पांचवें की जगह पे एक फाइल तैयार करवा दी जाती है, बस, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं। लेकिन जब आप दसवें सेमेस्टर में जाते हैं तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे दो पेपर में से किसी एक को चूज़ करना होता है। जैसे कि यहाँ पर देखिए रचनाकार का विशेष अध्ययन, इसको चूज़ कीजिए, या स्त्री विमर्श, दोनों में से किसी एक को चूज़ कीजिए। ऐसे ही यहाँ पर रचना विशेष का अध्ययन या प्रवासी साहित्य का अध्ययन, दोनों में से किसी एक को ही चूज करना है, तो दो पेपर आपके हो जाएंगे, तीसरा ये, चौथा ये, चार पेपर ये हो जाएंगे और लास्ट में एक आपका शोध परियोजना जोड़ दिया जाता है, ये आपको पता है, ठीक है। आई होप ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर क्लियर हो गई होंगी जो मैं मोटी मोटा यहाँ पर समझाना चाह रहा हूँ। अब चलते हैं मेन syllabus के ऊपर, ठीक है। यहाँ पर फिर वही चीज़ बता दिए, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय आगरा सत्र 2022-23 का जो पाठ्यक्रम है उसके अकॉर्डिंग किया गया है, ठीक है। स्नातकोत्तर मतलब स्नातक से आप ऊपर चले गए हैं, ठीक है, स्नातक से अब परास्नातक की तरफ आप बढ़ चुके हैं, तो इस तरीके से कह सकते हैं। पाठ्यक्रम हिंद विषय कौन सा है, हिंदी है, ठीक है। पाठ्यक्रम निर्माण समिति कौन सी बनाई गई थी, तो डॉक्टर सुनीता रानी जी ये थी संयोजक इसकी, ठीक है। डॉक्टर अनुरोधा, अनुराधा गर्ग जो थी ये सदस्य थी, ठीक है। डॉक्टर ममता सिंह ये भी सदस्य थी। डॉक्टर एम सी चौधरी जो, जो थे ये भी आपके क्या थे, ये भी आपके सदस्य थे। डॉक्टर चंद्रशेखर शर्मा ये भी इसके सदस्य थे। डॉक्टर वंदना ये भी आपकी क्या थी, इस समिति के सदस्य थे। कुल मिला के आपके तीन और दो पाँच, पाँच सदस्य थे, पाँच सदस्य थे और एक इसके क्या थे, संयोजक थे। टोटल मिला के छः लोगों ने मिलकर इस पूरे syllabus को तैयार किया है, जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ना ही ये कहीं पे पूछा जाने वाला है, ठीक है। अभी मेन चीज़ क्या है, आप इसके स्ट्रक्चर के बारे में एक बार समझ लीजिए। स्ट्रक्चर समझना बहुत ज़रूरी होता है। कोई भी syllabus तैयार करने से पहले पह-, उसका स्ट्रक्चर तैयार किया जाता है, स्ट्रक्चर समझाया जाता है। तो पहले एक बार आप स्ट्रक्चर समझ लीजिए। यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, proposed structure of MA hindi syllabus, मतलब जो प्रपोजल रखा गया था, एक स्ट्रक्चर बना करके रखा गया था कि हिंदी MA hindi का syllabus कुछ ऐसा ही होना चाहिए। आप स्ट्रक्चर का मतलब आप समझ सकते हैं, एक मोटी मोटा उनको गणित दे दिया गया था कि ऐसे ही आपको तैयार करना है। जैसे अब ये स्ट्रक्चर आपके सामने रखा गया है, जो प्रपोजल रखा गया था स्ट्रक्चर का, ठीक है। अब इसमें अगर हम देखें तो देखिए प्रोग्राम, ठीक है, प्रोग्राम पे क्या बोल रहे हैं, प्रोग्राम मीन्स जो आप एमए वाला प्रोग्राम कर रहे हैं उसका बोल, बोल रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे ईयर बोल रहे हैं, ईयर, ईयर, हाँ ईयर आपका चौथा होगा, ठीक है। कौन सा होगा, चौथा होगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे चौथा ईयर होगा। और यहाँ पर सेमेस्टर की बात करें तो सप्तम सेमेस्टर मतलब सेवेंथ सेमेस्टर की बात की जा रही है। छह सेमेस्टर आपके बीए में निकल गए, सातवां सेमेस्टर यानी एमए का पहला सेमेस्टर और ओवरऑल कहें तो सातवां सेमेस्टर। ये कौन सा पेपर होगा, आपका थ्योरी पेपर होगा, जिसको हम सैद्धांतिक पेपर भी, प्रश्न पत्र भी कहते हैं। ये आपका अनिवार्य प्रश्न पत्र है, कंपलसरी है, जो आपको लेना ही लेना है। पेपर का कोड दिया गया है, पेपर के कोर्स का नाम बताया गया है हिंदी भाषा का उद्भव एवं विकास, ये आपके पेपर का नाम है। पांच क्रेडिट दिए जाएंगे। टीचिंग आवर्स मीन्स कितने देर तक पढ़ाया जाएगा, पचहत्तर घंटों में इस पेपर को सॉल्व किया जाएगा, ख़त्म किया जाएगा, ठीक है। ऐसे ही बता रहे हैं सप्तम पेपर, सप्तम सत्र का ही मतलब सेवेंथ सेमेस्टर का ही जो दूसरा पेपर होगा ये भी आपका थ्योरी होगा, साथ ही साथ कंपलसरी होगा, मतलब लेना अनिवार्य ही है। पेपर का कोड दिया गया है, पेपर का नाम बताया गया है हिंदी साहित्य का इतिहास एक।
आदिकाल से लेकर के रीतिकाल तक, ठीक है। इस प्रकार से देखें क्रेडिट तो 5 दिए गए हैं और पढ़ाई कितने दिन में, 75 घंटों में इसको आपको पढ़ा करके ख़त्म करना है, ये टीचर को इंस्ट्रक्शन दिया गया है, ठीक है। तो इस तरीके से पूरा का पूरा यहाँ पर आप देख सकते हैं। देखिए सप्तम से ये यहाँ पे देख सकते हैं, हाँ सप्तम सम जो आपका सत्र है, मतलब सेवन सेमेस्टर है, इसमें जो आपका एक पेपर और आता है, लास्ट का दो पेपर जो बोले नहीं थे आपको इलेक्टिव वाला है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, ये आपके माइनर पेपर हैं, साथ में इलेक्टिव हैं। क्या है, माइनर हैं, इलेक्टिव हैं, मतलब इन दोनों में से या तो ये आप चूज कीजिए या तो ये आप चूज कीजिए। पहले का नाम क्या था, कंप्यूटर हिंदी भाषिक परियोजना, दूसरे का नाम था हिंदी पत्रकारिता, ठीक है। दोनों पेपर आपके थ्योरी हैं और ये आपके पचहत्तर पचहत्तर घंटे में ख़त्म किए जाएंगे। साथ ही साथ क्रेडिट्स कितने मिलने वाले हैं, पाँच पाँच क्रेडिट्स मिलने वाले हैं, ठीक है। तो इस तरीके से पूरा syllabus का स्ट्रक्चर तैयार करके उनको दिया गया था। लेकिन हम बात करने वाले हैं मेन syllabus के ऊपर। चलिए स्टार्ट करते हैं, मेन syllabus के पास चलते हैं, ठीक है। हाँ, अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे क्या दिया गया है, विस्तृत पाठ्यक्रम दिया गया है, ठीक है, सप्तम सत्र का, मतलब सेवन सेमेस्टर का, ठीक है। चलिए बात करते हैं प्रोग्राम क्या है, क्लास क्या है। तो आप कहेंगे बीए इन रिसर्च हिंदी, ठीक है, मतलब नाम केवल दिया गया है, बट यहाँ पे बात एमए की की जा रही है। मैं पहले ही आपको समझा चुका हूँ कि जो एमए का फर्स्ट ईयर का होता है, मतलब जो पहले दो सेमेस्टर होते हैं उसमें आपके लगभग बीए के ही syllabus पूरे उठा के इन्वॉल्व किए जाते हैं, ठीक है। बोल रहे हैं कौन सा फोर्थ ईयर है, ठीक है, और, अ, कोर्स का नाम क्या है, हिंदी भाषा का उद्भव एवं विकास, ये आपके पेपर का नाम है। पेपर एक है, वो भी अनिवार्य है, ठीक है। सेमेस्टर कौन सा है, सेवेंथ है। कौन सा सेमेस्टर है, सेवेंथ है, ठीक है। क्रेडिट आपको 5 दिए जाएंगे, कुल अंक आपको पा-, 100 नंबर मिलने वाले हैं, जिसमें से लिखित के आपके 75 नंबर मिलेंगे और स्कूल के तरफ से आपको 25 नंबर दिए जाएंगे। आंतरिक मूल्यांकन मीन्स होता है कॉलेज वाले कितना नंबर आपको देते हैं, यूनिवर्सिटी वाले, सो आपका वाइबा वगैरह होगा, फाइल्स वगैरह तैयार करेंगे, उसके 25 नंबर आपको वहां से मिलेंगे और साथ ही साथ आपको, अ, 75 नंबर स्कूल के मिलेंगे। या आंतरिक में फाइल्स का एक वो अलग होता है, एक मिड टर्म परीक्षा करके करवाते हैं, मतलब क्षमा 3 महीने पे होता है, तो वो अपने कॉलेज, अपने कॉलेज वाले अपने हिसाब से करवाते हैं, उसके 25 नंबर आपको मिलते हैं, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं भैया किसके बारे में, syllabus के बारे में। तो आपके पूरे syllabus को 5 इकाइयों में बांट दिया गया है, जो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, इकाई 1, इकाई 2, इकाई 3, इकाई 4 और इकाई 5। 5 इकाइयों में पूरे syllabus को डिवाइड किया गया है, ठीक है। बात करते हैं पहले इकाई के अंतर्गत आपको क्या-क्या पढ़ना होता है। पहले इकाई के अंतर्गत हिंदी भाषा का ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, मतलब जो हिंदी भाषा, अ, जहाँ से जन्म ली है एक तरीके से कह सकते हैं, उसका इतिहास कैसा रहा है, इतिहास के उसके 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 इतिहास का पृष्ठभूमि कैसा रहा है, उसके बारे में यहाँ पर चर्चा की जाएगी इकाई एक के अंतर्गत। इकाई एक के अंतर्गत दूसरी चीज़ जो आपकी चर्चा करने योग्य है वो क्या है, भाषा के विविध रूप, जैसे कि व्यक्ति बोली, ठीक है, मतलब भाषा के कई सारे रूप होते हैं जिसको हम बोली के नाम से जानते हैं, उपबोली के नाम से जानते हैं, मातृभाषा के नाम से जानते हैं, राजभाषा के नाम से जानते हैं, संपर्क भाषा के, राष्ट्रभाषा और अंतर्राष्ट्रीय भाषा, इतने सारे भाषा के रूप होते हैं। इन सभी के बारे में पढ़ेंगे कि बोलियां क्या होती हैं, उपबोलियां क्या होती हैं, मातृभाषा हम किसे कहते हैं, राजभाषा कब घोषित की जाती है किसी चीज़ को, ठीक है, संपर्क भाषा किसे कहते हैं, राष्ट्रभाषा किसे कहते हैं और अंतर्राष्ट्रीय भाषा किसे कहते हैं। इन सारी चीज़ों के ऊपर हम इकाई नंबर एक के अंतर्गत चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। बात करें इकाई नंबर दो के अंतर्गत, तो जो पहली चीज़ आपको पढ़नी होती है वो होती है हिंदी की बोलियों का सामान्य परिचय। मतलब हिंदी की जितनी भी बोलियां हैं, चाहे अवधी हो, चाहे खड़ी बोली हो, चाहे मगधी हो, चाहे आपकी राजस्थानी हो, कई सारी प्रकार की हिंदियाँ, हिंदी की बोलियां हैं, उन सभी के बारे में हम क्या करेंगे, एक एक करके सभी के ऊपर चर्चा करेंगे। सामान्य परिचय मतलब कि सामान्य चर्चा करेंगे, कोई बहुत ज़्यादा डीप नहीं जाएंगे, बट चर्चा करेंगे, उसके बारे में जानेंगे। जिसमें से आपकी एक अवधी आती है, एक खड़ी बोली आती है और एक ब्रज भाषा है, ठीक है। कौन-कौन सी अवधी, खड़ी बोली और ब्रज भाषा, इसका साहित्य भाषा के रूप में कैसे विकास हुआ। मतलब पहले तो अवधी भी एक बोली थी, अभी भी है, खड़ी बोली भी एक बोली थी, ठीक है, और साथ ही साथ ब्रज भाषा भी एक बोली थी, बट उसको अगर हम देखें तो साहित्य भाषा के रूप में अब देखने को मिलता है हमें। मतलब अवधी में भी साहित्य लिखे गए, खड़ी बोली में भी साहित्य लिखे गए और ब्रज भाषा में भी साहित्य लिखे गए। तो क्या ऐसा कारण था, ठीक है, क्या ऐसी परिस्थितियां थी जिसकी वजह से ये सारी चीज़ें साहित्यिक भाषा के रूप में हमारे सामने आई, आज के समय में हम उनको साहित्यिक भाषा के रूप में देख पा रहे हैं। ये सारी चीज़ें हम इकाई नंबर दो के अंतर्गत पढ़ेंगे, ठीक है। बात करें इकाई नंबर तीन के अंतर्गत, तो इकाई नंबर तीन के अंतर्गत आपको प्राचीन भारतीय लिपियों, ठीक है, का सामान्य परिचय पढ़ना पड़ेगा। क्या जो प्राचीन भारतीय लिपियां हैं उनका एक सामान्य परिचय पढ़ेंगे, कौन-कौन सी लिपियां हैं, जिसमें से आपका आता है देवनागरी लिपि, ठीक है, इसका नामकरण कैसे हुआ, इसका उद्भव कैसे हुआ और साथ ही साथ इसका विकास अर्थात डेवलपमेंट कैसे हुआ, देवनागरी लिपि के कौन-कौन से दोष हैं और इसमें सुधार के लिए कौन-कौन से प्रयास किए गए हैं, ठीक है। बात करते हैं देवनागरी लिपि की वैज्ञानिकता कितनी है। इतनी सारी चीज़ों को हम केवल इकाई नंबर थर्ड के अंतर्गत पढ़ने वाले हैं, चर्चा करने वाले हैं और समझने वाले हैं, ठीक है। बात करते हैं इकाई नंबर चार के अंतर्गत, तो इकाई नंबर चार के अंतर्गत आपको राष्ट्रभाषा के रूप में हिंदी का विकास, हिंदी का विकास जो है राष्ट्रभाषा के रूप में कैसे हुआ, हिंदी को एक राष्ट्रभाषा कैसे घोषित किया गया, क्या ऐसे कारण थे, क्या ऐसी परिस्थितियां थीं, उन सारी चीज़ों के ऊपर हम चर्चा करेंगे। साथ ही साथ हिंदी की संवैधानिक स्थिति, मतलब संविधान में हिंदी की क्या स्थिति है, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे, ठीक है। और क्या बताते हैं, हाँ, और वर्तमान स्थिति की समीक्षा करेंगे। वर्तमान में हिंदी भाषा की क्या स्थिति है इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। बात करते हैं इकाई नंबर पाँच के अंतर्गत, तो इकाई नंबर पाँच के अंतर्गत हम हिंदी भाषा की वर्तमान स्थिति के बारे में पढ़ेंगे, वर्तमान मानक रूप के बारे में पढ़ेंगे और साथ ही साथ हिंदी वर्तनी का नामीकर नाम की सॉरी मानकीकरण क्या है, हिंदी वर्तनी का मानकीकरण क्या है, कौन-कौन से ऐसे मानक हैं जो हमें हिंदी वर्तनी में ध्यान में ध्यान रखने चाहिए, जानना जरूरी है, उन सारी चीज़ों के ऊपर हम चर्चा करेंगे इकाई नंबर पाँच के अंतर्गत। इस प्रकार से आपके पेपर नंबर एक का पूरा का पूरा सब syllabus कंप्लीट होता है। अगर आपको पेपर नंबर दो का syllabus चाहिए जो कि यहाँ पर नीचे ही दिया गया है, मैं आपको अच्छे से वो भी सारी चीज़ें समझा दूंगा उसके लिए, बट आपको कमेंट करना होगा पेपर नंबर दो। इस वीडियो के नीचे अगर आप पेपर नंबर दो कमेंट करते हैं, ठीक है, कम से कम अगर पांच कमेंट आएंगे, पांच लोगों के अलग-अलग कमेंट आएंगे तो मैं पेपर नंबर दो तैयार करूंगा। अगर नहीं आ रहे हैं तो कोई बात नहीं है, ठीक है। बाकी वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस कर दो, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप उनसे लगातार लाभान्वित होते रहें, ठीक है। चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं नए जोश नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।